जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइएगा। यहाँ तो हालत थोड़ी सी नाजुक है, पर फिर भी काम तो करना ही है। बहुत दिन हो गए हैं आप लोगों के साथ कोई वीडियो शेयर नहीं करा, तो आना ज़रूरी था। आज का टॉपिक आपके अपने प्रिय चीज़ को लेकर है। बहुत सारी लड़कियां मुझसे ये शिकायत करती हैं कि माँ आप जो उपाय बताती हो वो हम घर से बाहर जाकर नहीं कर सकते, हम रात को नहीं जा सकते, हम घर से अकेले बाहर जाकर ये काम नहीं कर सकते और किसी को बताएंगे तो वो ये करने नहीं देंगे। तो मैंने बहुत सोचा कि ऐसा कुछ क्यों ना करा जाए जो सरलता से हो जाए और जिसके लिए आपको अपने घर से बाहर जाने की ज़रूरत ही ना पड़े। हमारी ज़िंदगी में हमारा हमसाया, वैसे तो हमसाया उसे कहते हैं जो आपका हम सफ़र होता है, जो हर पल हर सेकंड आपके साथ चलता है। पर जैसे जैसे वक्त बदलता जा रहा है, दौर बदलता जा रहा है, चीज़ें भी बदलती जा रही हैं और किसी किसी चीज़ के एग्जाम्पल भी बदलते जा रहे हैं। यहाँ पर आज हम जो हमसाये की बात कर रहे हैं वो है आपका अपना मोबाइल। वो मोबाइल जो हमेशा आपके साथ रहता है, जिसे आप कभी भी अपने आप से जुदा नहीं करते। चार्जिंग पर भी जितनी देर लगा रहता है ना, आंखें और सांसें वहीं टिकी रहती हैं। हो गया, अच्छा कितना टाइम और लगेगा, अच्छा फिर चेक कर लेते हैं। हर एक पल में एडिक्शन हो गया है मोबाइल को उठाने का, कुछ है कुछ नहीं है फिर भी उसे चेक करने का, उंगलियां घुमाने का। ये हमारी ज़िंदगी का डेली रूटीन हो गया है। आँख खुलते साथ जो चीज़ सबसे पहले चाहिए ना वो है मोबाइल, और आँख बंद होने तक जो चीज़ सबसे ज़्यादा करीब रहती है वो है मोबाइल। मोबाइल ज़रूरत भी है आज की और सहूलियत भी है, लेकिन कई कई जगह ये मोबाइल आपकी ज़िंदगी के लिए कलेश भी है। जैसे कि पति पत्नी एक दूसरे के साथ एक अच्छा वक्त स्पेंड ही नहीं कर पाते, बीच में आ जाता है ये मोबाइल। बच्चे आपस में एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड नहीं कर रहे, क्यों? क्योंकि गेम्स मोबाइल पे खेल रहे हैं, सहेलियों से बातें मोबाइल पे हो जाती हैं। अब वो घर के बाहर जाकर खेलने वाला रूटीन बंद हो गया, क्यों? क्योंकि सारी चीज़ें ऑनलाइन होने लग गई। तो जब कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं तो उन चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स को हमको अवॉइड करना चाहिए और अच्छी चीज़ों को अपना लेना चाहिए।
आज मैं आपको जो उपाय बताने वाली हूँ ना, वो इसी मोबाइल की एक बहुत अच्छी अच्छाई है। मोबाइल हर किसी के पास होता है और इसके लिए आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। कोई अगर आपसे दूर हो गया है या कोई आपसे बात नहीं कर रहा है, किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया है या किसी ने आपके साथ अचानक से अपना रिश्ता ख़त्म कर दिया है, कोई भी हो सकता है, आपका लवर हो सकता है, आपका भाई हो सकता है, आपकी बहन हो सकती है, आपकी सहेली हो सकती है। अक्सर जब कोई रिश्ता एकदम से ख़त्म हो जाता है तो वो हमें बड़ा ठेस पहुंचा जाता है, इमोशनली कहीं ना कहीं हमें एक सेटबैक दे जाता है और हमें ये लगता है कि अब एक बार उस व्यक्ति से बात हो जाए, एक बार उससे बात हो जाए तो ये पूछे तो सही कि आखिर हमने ऐसा किया क्या था जो तुमने हमें अपने आप से दूर कर दिया। जब आप किसी के साथ बहुत ज़्यादा इमोशनली कनेक्ट होते हो और तब आपको कोई अपने आप से अलग कर दे तो उस समय तो ज़िंदगी बिल्कुल नरक की तरह हो जाती है। सारा टाइम वही दिमाग में घूमता रहता है, अपने आप में ये लगने लगता है आखिर हमें ऐसी कमी क्या थी जो सामने वाले ने हमें अपने आप से दूर कर दिया। अगर अब आपके साथ भी ये तकलीफ़ हो कि किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया, कोई आपसे बात नहीं कर रहा, कोई आपकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा, चाहे वो आपका कोई भी दिल के करीब रहने वाला व्यक्ति क्यों ना हो, आप सिर्फ मात्र अपने मोबाइल से उस व्यक्ति को अपने पास वापस खींच पाएंगे। क्या करना है आपको ध्यान से समझिएगा और ध्यान से करिएगा। ये कार्य आपको स्टार्ट करना है गुरुवार के दिन से। शाम को अपने घर के मंदिर में बैठ जाइएगा, एक आसन लगा लीजिएगा, घी का दीपक प्रज्वलित कर लीजिएगा, घी के दीपक के अंदर थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा, वहीं पर बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करिएगा लगातार तीन दिन, यानी कि गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, तीन दिन आपको ये काम करना है। तीसरे दिन शनिवार को जब आप अपनी पूजा कर कर उठें, उसके बाद उस व्यक्ति की तस्वीर अपने मोबाइल में निकाल लें। अपनी फर्स्ट फिंगर से, आपकी पहली उंगली से उसकी तस्वीर के ऊपर आप एक स्टार बना दीजिए। स्टार बनाना सबको आता है ना? पहले ट्रायंगल बनाएंगे और फिर उल्टा ट्रायंगल उसके नीचे बना देंगे। मैं कुछ इस तरीके से भी बनाती हूँ, आप चाहो तो सीधा ऐसे भी बना सकते हो। उसकी फोटो के ऊपर एक ट्रायंगल बना दीजिए और आंख बंद करके तीन बार बोलिए, हनु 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 हनुमंता।
तीन बार बोलेंगे, हनु हनु हनु, हनुमंता। अब आप क्या करेंगे, उस व्यक्ति का नाम लेंगे और कहेंगे कि इसके मन में मेरे लिए आकर्षण उत्पन्न हो जाए, ये व्यक्ति मेरे पास वापस से लौट आए। श्री राम भक्त हनुमान, आप इसके हृदय में मेरे लिए प्रेम जागृत कर दीजिए। तीन दिन का सरल उपाय, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, किसी को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, आपके ही मोबाइल पर बैठकर आप ये कार्य बहुत सरलता के साथ कर सकते हैं। जब आप ये चीज़ बोल दें तो उसकी फ़ोटो को ऐसे सामने रखकर तीन बार उसके माथे की तरफ आप फूंक मार देंगे। करके देखिए, सरल सिंपल घरेलू रेमेडी है, असर होगा ज़रूर होगा, थाउजेंड परसेंट होगा। दिल में श्रद्धा लेकर, विश्वास लेकर और सिर्फ सारथी परिवार से जुड़कर काम करा करो। ठाकुर जी के दरबार से कोई खाली हाथ नहीं जाता। आप भी ज़रूर इस चीज़ का बहुत अच्छा रिजल्ट पाएंगे। पाएंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। और देखो, माँ का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, फिर भी आपके लिए उपाय लेकर आइए, तो इतना काम तो आप ज़रूर करेंगे कि आप मुझे कमेंट ज़रूर कर देंगे। मैं फिर आऊँगी मेरी जान, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथियों जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए राधे कृष्ण।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।